सब्सक्राइब तो आर यूट्यूब चैनल और क्लिक उन बेल आइकन फर लेटेस्ट अपडेट्स नेशनल टेस्टिंग एजनसी ने अप्रेल सेशन के लिए जैई में 2020 अप्लिकेशन फॉर्म को ओफिशियल वेबसाइट पर रिलीस कर दिया है केंडिडेट्स अब ऑनलाइन मोड में 6 मार्च 2020 तक एप्लिकेशन फॉर्म को सब्मिट कर सकते हैं एप्लिकेशन फीज जमा करने की आखरी तारिख 7 मार्च 2020 है इस बात को जरूर ध्यान में रखें कि फीज का भुकतान केवल नेट बैंकिंग या क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड या यूपी आई या फिर पेटियम के माध्यम से ऑनलाइन मोड में किया जा सकता है फार्म भरने से पहले कैंडिडेट्स को अपनी एलिजबिल्टी जरूर चेक कर लेने चाहिए एलिजबिल्टी की शर्तों को पूरा ना करने की स्थिति में फार्म को रिजेक्ट किया जा सकता है NTA JMAIN Admit Card को 20 March को रिलीज करेगी और JMAIN 2020 परिक्षा 5, 7, 8, 9 और 11 अपरेल 2020 को आयो जित की जाएगी JMAIN Application Form को फिल करने की Step by Step प्रक्रिया के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखें सबसे पहले JMAIN 2020 की Official Website पर जाएं और Application Form for JMAIN April 2020 पर क्लिक करें अब पेज पर आपको दो options दिखाई देंगे First Registration Only option सिर्फ उन candidates के लिए है जिन्होंने January 70 के लिए आवेदन नहीं किया था जो candidate January 70 के लिए JMAIN 2020 परिक्षा दे चुके हैं उन्हें Apply with JMAIN January 2020 credentials options चुनना पड़ेगा First Registration विकल्ब को चुनने वाले candidates New Registration बटन पर क्लिक करें और Application Form को भरने से पहले पेज पर दिएगे निर्देश, प्रक्रिया और सूचना बोलेटिन को ध्यान से पढ़े पेज के अंत में दिये गए Checkbox को Select कर Click Here to Proceed पर क्लिक करें Candidates को इस पेज पर अपनी Personal और Contact details देनी होगी और Password को चुनना होगा इसके बाद Security Question और Answer को चूज करना होगा अंत में Security PIN को फिल कर Submit बटन पर क्लिक करना होगा अब स्क्रीन पर Review Page का Message पॉप अप होगा यहां से Candidates अपनी Detail को Review और Edit कर सकते हैं अब Final Submit बटन पर क्लिक करें Successful Registration के बाद Application Number जनरेट होगा Application Number जनरेट होगा अप्लिकेशन नमबर रिजिस्टर किये हुए Mobile Number पर और Email पर भी जा जाएगा अगले स्टेप में Complete Application Form टैब पर क्लिक करें Application Form को भरते समय Candidates को Personal Details और साथ ही जिस कोर्स के लिए वे अप्लाई कर रहे हैं को सेलेक्ट करना होगा इसके बाद Education Details, Additional Details और Personal Income Details को भरना होगा और अंत में Security Pin को फिल कर Submit बटन पर क्लिक करें भरे हुए Application Form को Review करने के बाद Final Submit बटन पर क्लिक करें अगले स्टेप में Uploaded Images पर क्लिक करें और Authorities द्वारा दी गई Dimensions के अनुशार फोटो, सिगनेचर और 12th क्लास के Admit Card या Mark Sheet या Certificate को अप्लोड करें और Security Pin को फिल कर Upload बटन पर क्लिक करें इसके अगले स्टेप में फीस का भुकतान करने के लिए Mode of Payment को सेलेक करना होगा Mode सेलेक्ट करने के बाद Proceed for Payment पर क्लिक करना होगा अब Candidates को Payment Provider सेलेक्ट कर डिटेज को भरना होगा Payment कंप्लीट हो जाने के बाद स्क्रीन पर Confirmation Page दिखाई देगा भविस्ते के इस अंदर्व के लिए Confirmation Page को डाउनलोड कर इसका प्रेंट आउट ले ले Candidates अपने Confirmation Page को ईमेल पर रेसीव कर सकते हैं Confirmation Page, Admit Card, आदी महत्रपूर्ण डीटेज को रेसीव करने के लिए Candidates को अपना Mobile Number और E-Mail ID की OTP के माध्यम से वेरिफाई भी कराना आवश्यक होगा Subscribe to our YouTube channel, follow us on Facebook, Twitter, Instagram and visit Carriers360 website for more details